महालक्ष्मी व्रत कथा। Welcome to Astrotech Lab, my dear friends. Mahalakshmi व्रत भाद्रपद के शुक्ल पक्ष की अष्टमी से प्रारंभ होकर आश्विन कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि तक चलता है। शास्त्रानुसार यह बहुत महत्वपूर्ण व्रत है। इस व्रत को रखने से मां लक्ष्मी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं और जीवन में हर प्रकार की समस्याओं का अंत होता है। शुक्रवार मां लक्ष्मी की उपासना का दिन होता है और मां को कई रूपों में पूजा जाता है। मां वैभव लक्ष्मी की पूजा अर्चना हर शुक्रवार को की जाती है और वहीं मां महालक्ष्मी की पूजा साल में एक बार की जाती है। इस पूजन का विशेष बखान शास्त्रों में भी किया गया है। इस व्रत की कथा का पाठ करने से हर मनोकामना पूरी हो जाती है। महालक्ष्मी व्रत का महत्व। महालक्ष्मी का व्रत करने से दरिद्रता दूर होती है। भक्तों का घर धन दौलत और वैभव से परिपूर्ण हो जाता है। माता लक्ष्मी धन और वैभव की देवी हैं। विधि विधान से सोलह दिन या फिर तीन दिन व्रत करने से वह प्रसन्न होती हैं और अपने भक्तों के समस्त समस्याओं का निराकरण कर देती हैं। उनकी पूजा करने से भगवान विष्णु भी प्रसन्न होते हैं क्योंकि वह उनकी अर्धांगिनी हैं। इससे भक्तों पर भगवान श्रीहरि की कृपा भी बनी रहती है। महालक्ष्मी का व्रत सोलह दिनों का होता है। यदि कोई भी व्यक्ति किसी कारण से सोलह दिनों का व्रत नहीं कर सकता है तो वह तीन महत्वपूर्ण तिथियों को व्रत करके महालक्ष्मी व्रत का पूर्ण लाभ प्राप्त कर सकता है। व्रत के तीन दिनों के उपवास के लिए महालक्ष्मी व्रत का पहला दिन, आठवां दिन एवं अंतिम सोलहवां दिन। महालक्ष्मी व्रत एवं पूजा विधि। इस व्रत में भाद्रपद शुक्ल अष्टमी से लेकर अश्विन कृष्ण अष्टमी तक प्रतिदिन सोलह अंजलि कुल्ले करके प्रातः स्नान आदि नित्य कर्म करना चाहिए। इसके पश्चात माता लक्ष्मी की प्रतिमा का स्थापना पूजा घर में करें। उसके समीप सोलह सूत्र के डोरे में सोलह गांठ लगाएं। फिर उनका लक्ष्म्यै नमः मंत्र से एक गांठ का पूजन करें। उसके पश्चात माता लक्ष्मी की प्रतिमा का विधि विधान से पूजन करें। पूजन सामग्री में चंदन, पत्र, पुष्प, माला, अक्षत, दूर्वा, लाल सूत, सुपारी, नारियल, फल, मिठाई रखें। पूजा के पश्चात इस मंत्र से पूजा किए गए डोरे को दाहिने हाथ में बांधें। धनधान्यम धरा हर्म्यम कीर्तिमायुर्यश श्रियम तुर्गान दंतिन पुत्रान महालक्ष्मी प्रयच में। डोरा बांधने के बाद हरी दूर्वा के सोलह पल्लव और सोलह अक्षत लेकर महालक्ष्मी व्रत की कथा सुने। इस प्रकार आश्विन कृष्णाष्टमी को माता लक्ष्मी की प्रतिमा का विसर्जन करें।
I hope.
Today's information helps upgrade your knowledge with Astrotech Lab. Please subscribe, like, share or don't forget to click on bell icon for next alert. See you soon in next session. Thank you.